नमस्कार आप देख रहे हैं नेशनल खबर 9 और मैं हूँ आपके साथ इस वक्त नेशनल खबर 9 पर फारुक अब्दुल्ला आज हम आपको दिखाएंगे देश और दुनिया की तमाम खबरें खबर पिलीवीश के पूरन पूर से है जहां ट्रांस चेत रूथ सारदा में लगातार बढ़ रहें जलस्तर से किसानों की सैकड़ों कर भूमी सारदा में समा चुकीए यहीं नहीं राहुलनगर के कई घर सार्दा के आगोस में समा चुके हैं जिससे इस्थानी ग्रामिरों में हड़कम मचा हुआ है मजबूरन ग्रामिर गाह छोड़कर सुरक्षित जगे पलाइन करने को मजबूर है बचाओ कारियों को लेकर इस्थानी प्रिसासन राद दिन कारियरत रहा है लेकिन निरंतर बढ़ रहे सार्दा के जलिस्तर से बचाओ कार धरासा ही सावित हो रहे है बिते पांस दिनों से अधकारियों की निगरानी में रात दिन सार जारीज बचाओ कारियों से कुछ हद तक रहात मिली है लेकिन सारदा का जल इस तरह अधिक होने के कारण सारदा का पानी राहुल नगर की गलियों वा घरों में गुसरा है जिससे हगाँ टापू बन चुका है यही नहीं सनिवार राहुल नगर की गलियों में पानी अधिक होने के कारण अधकारियों को मौके का जाज़ा लेने के लिए ट्रेक्टर ट्राली का सहरा लेना पड़ा 18 गंटे से लगातार पहाड़ी और मैदानी चेत्रों में हो रही बरसाथ से बन बसा मेराज में च्छमता से अधिक पानी छोड़ा गया जिससे सारदा उफना गई जलातकारी वा अब जलातकारी की निगरानी में लगातार बचा कारेयों दिस्तर पर चल रहे है अज की इस बिलेटिंग में फिराल इतना ही आगे और भी ऐसी ही इन तमाम खबरों के लिए बने रहें नेशनल खबर नाइन पर अब चाहेंगे इजाज़त नमसकार